धर्म ग्रंथों में मनुष्य के बहुत से गुण गिनाए गए हैं, पर कहा है, कर्तव्य पालन सबसे बड़ा गुण है। जो मनुष्य कर्तव्य परायण है, वही सच्चा साधक है। अपने माता पिता के प्रति कर्तव्य, अपने गुरु के प्रति कर्तव्य, अपने धर्म के प्रति कर्तव्य, इसी को सच्ची साधना कहते हैं। और कर्तव्य पालन क्या? कि जो वचन दे दिया, उसे पूरा करें। मुँह से जो बात कह दी, वो पत्थर की लकीर बन गई। तुलसीदास जी ने भी तो कहा है, रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाए पर वचन न जाई। सो पेश है Bhisham Sahni जी के Madhvi का हिस्सा। तो देवी और भद्र पुरुषों, आज हम आपको इसी कर्तव्य परायणता की एक और कथा सुनाते हैं। महाभारत में एक प्रसंग आता है कि एक बार देवलोक में विष्णु भगवान ध्यानमग्न बैठे थे कि सहसा उनका ध्यान भंग हो गया। बड़े विचलित हुए। उन्होंने मन को स्थिर कर एकाग्र मन से विचार किया कि इसका क्या कारण है। तभी अपने दिव्य चक्षु से उन्होंने देखा कि नीचे पृथ्वी पर उनका एक भक्त गंगा के तट पर खड़ा हाथ जोड़े नतमस्तक उन्हें स्मरण कर रहा है। इस पर विष्णु भगवान ने तत्काल अपने वाहन गरुड़ को बुलाया और बोले, हे गरुड़, तुम तत्काल पृथ्वी पर जाओ। हमारा एक भक्त संकट में है, वो गंगा में कूदकर आत्महत्या करने जा रहा है और उसने हमें याद किया है। जो आ गया महाराज। गरुड़ देव बोले और उसी समय पर फैलाए धरती की ओर उतरने लगे। और शीघ्र ही उन्होंने पाया कि वनस्थली के निकट गंगा तट पर एक युवक जलधारा की ओर मुंह किए खड़ा है। गरुड़ देवता ने धरती पर उतरते ही ब्रह्मा का रूप धारण कर लिया और युवक के सामने जा उपस्थित हुए। आपको क्या कष्ट है मुनिवर? मैं आपकी सहायता करना चाहता हूं। इस पर युवक बोला, मेरे जीवन की कोई सार्थकता नहीं है। मैंने अपने गुरु को वचन दिया था जिसे मैं पूरा नहीं कर पाया। मैं अपने गुरु महाराज के लिए गुरु दक्षिणा नहीं जुटा पाया। मुझ जैसे पातकी के लिए मर जाना ही उचित है। इस पर गरुड़ देव बोले, मुनि कुमार, विस्तार से बताओ कि तुम्हें कौन सी गुरु दक्षिणा जुटानी थी और उसे तुम क्यों कर नहीं जुटा पाए? तो मुनि कुमार ने अपनी सारी व्यथा गाथा जो है वो गरुड़ देवता को सुनाई। इस पर गरुड़ देवता कहने लगे, मुनि कुमार, इधर निकट ही में महाराज ययाति का आश्रम है, वो बड़े दानवीर हैं, उनकी ख्याति देश देशांतर में फैली है। तुम उनके द्वार से कभी कोई अभ्यर्थी खाली नहीं लौटा है। तुम उनके पास जाओ, निश्चय ही तुम्हारी मनोकामना पूरी करेंगे।
यहीं से महाभारत में मुनि कुमार गालव की कथा आरंभ होती है। महाराज ययाति समस्त आर्यव्रत में दानवीर ययाति के नाम से प्रसिद्ध थे। उन्होंने सदा धर्म का पालन किया, पितरों की पूजा आराधना में कभी त्रुटि नहीं रखी, इसी के कारण आपको यश मिला। ययाति ने अपनी इच्छा अनुसार एक दिन राजपाट त्याग दिया ताकि वो चिंताओं से मुक्त होकर एकांत में पूजा आराधना में समय व्यतीत कर सकें। ययाति राजपाट तो पीछे छोड़ आया, पर मन की अशांति अपने साथ ले आया। कहाँ राजपाट की धूमधाम और कहाँ वनों का सूनापन, कहाँ सभी प्रकार की सुविधाएँ और कहाँ वनों का कठोर जीवन। ययाति कई बार बोलते कि जब मैं सत्ता और अधिकार त्याग सकता हूँ तो सुख ऐश्वर्य से मुझे मोह कैसे हो सकता है। सो ययाति के मन की अशांति का कारण उनके चेतन मन से छुपा ही रहा। दरअसल यहाँ राजा की प्रशंसा करने वाले दरबारी जो नहीं थे, जो राजा के अहम की तुष्टि करते रहते थे, पर ययाति का चेतन मन फिर तर्क करता कि मैंने तो कर्तव्य को हमेशा कर्तव्य मानकर किया है, दानवीरों में मेरा नाम सत्य हरिश्चंद्र और दानवीर कर्ण के साथ लिया जाता है, तो मुझे प्रशंसा की ललक क्यों होगी? पर उनके अशांत मन के पीछे कोई तो कारण था ही। कभी उसे लगता कि अपनी बिन मां की बेटी Madhvi के स्वयंवर की चिंता तो उन्हें अशांत नहीं कर रही, पर ययाति ने सोच रखा था कि चाहे वो राजपाट त्याग वनों में आ गए हैं, लेकिन वो अपनी बेटी के स्वयंवर में बड़े से बड़े राजा को बुलाएँगे और Madhvi के लिए अच्छे से अच्छा वर ढूंढेंगे ताकि उनकी स्वर्गवासी मां की आत्मा को शांति मिल सके। ऐसे में एक दिन गालव ययाति के द्वार पर जा पहुंचा। इतने दिनों बाद किसी अतिथि को आश्रम में पाकर ययाति बहुत खुश हुआ। जब गालव ने बताया कि वो ऋषि विश्वामित्र का शिष्य है और बारह विद्याओं में पारंगत हुआ है और ययाति के सन्मुख एक प्रार्थना लेकर प्रस्तुत हुआ है, तो ययाति के अहम को तुष्टि मिली। ययाति ने उसे पहले ही अवगत करा दिया था कि अब वो राजा नहीं, एक साधारण आश्रमवासी हैं, पर फिर भी जो कुछ उनसे बन पड़ेगा वो उसकी अवश्य सहायता करेंगे। फिर गालव ने बताया कि उसे अपनी गुरु दक्षिणा जुटाने में रा-, राजा ययाति की मदद चाहिए, परंतु ऋषि विश्वामित्र द्वारा मांगी गई गुरु दक्षिणा सुन के ययाति के भी होश उड़ गए। आठ सौ अश्वमेघी घोड़े, इस किस्म की असंभव सी गुरु दक्षिणा कोई गुरु कैसे मांग सकता है?
तब गालव ने बताया कि विश्वामित्र से बार बार आग्रह करता रहा वो कि गुरु दक्षिणा तो वो देकर ही रहेगा। इस पर गुरुवर क्रुद्ध हो गए और बोले अच्छा तो मेरी गुरु गुरु दक्षिणा 800 अश्वमेघी घोड़े होंगे। हैरान परेशान ययाति ने गालव को सुझाव दिया कि वो अपने गुरु के पास वापस जाकर माफ़ी मांग ले, वो ज़रूर उसे माफ़ कर देंगे। ऐसी गुरु दक्षिणा केवल उन्होंने क्रोध में आकर मांग ली है, गुरु उदार हृदय होता है, सो वो अपने शिष्य को ज़रूर माफ़ कर देंगे। ययाति ने तो गालव के साथ अपने आश्रमवासी मित्र भेजने का भी सुझाव दिया, जो विश्वामित्र को सारी स्थिति समझा देंगे ताकि वो गुरु गालव को ऋण मुक्त कर दें। परंतु गालव वचनबद्ध था, वो गुरु दक्षिणा लेकर ही अपने गुरु के पास जाएगा। ययाति गालव की निष्ठा और आस्था देखकर प्रसन्न हुए और 800 अश्वमेघी घोड़े तो क्या, ये तो वो राजा होकर भी उसे नहीं दे सकते थे। अब तो उनके पास अपनी सवारी के लिए भी घोड़ा नहीं था। सो ययाति ने अपना असमर्थ्य अभिव्यक्त करके पुनः उसे अपने गुरु के पास क्षमा मांगने का सुझाव दिया। इस पर गालव भड़क गया। वो ययाति के पास अपना वचन निभाने के लिए आया है, वचन भंग करने के लिए नहीं। फिर गालव ने दूसरा पासा फेंका और ययाति के अहम को ललकारा। मुझसे भूल हुई महाराज, मैं भूल कर किसी दूसरे ययाति के पास चला आया। मैं तो दानवीर ययाति के द्वार खोज रहा था। लोग कहते थे जैसे मरुस्थल में भटकने वाला व्यक्ति झरने की ओर भागता है, ऐसे ही हताश व्यक्ति ययाति के द्वार की ओर उन्मुख होता है। ययाति ने आज तक किसी को खाली हाथ नहीं लौटाया है, मैंने यही सुना था। मुझसे बड़ी भूल हुई महाराज, क्षमा चाहता हूं, मुझे आज्ञा दीजिए। अब ये सब सुनकर ययाति कैसे चुप रहता और कैसे गालव को खाली हाथ लौटाता? गालव को देने लायक उसके पास कुछ था ही नहीं, पर गालव की मदद ना करने से उसकी दानवीर की संज्ञा हमेशा के लिए खत्म हो जाती। यही तो उसकी उम्र भर की कमाई थी और उसके संतोष का कारण भी। ठहरो मुनिवर, तुम मेरा अपमान कर रहे हो। तुम ययाति के ही द्वार पर आए हो, मैं ही ययाति हूँ और ययाति के द्वार से कभी कोई खाली हाथ नहीं लौटता और तुम भी नहीं लौटोगे। इतना कहकर ययाति ने अपनी इकलौती बेटी Madhvi को गालव को सौंप दिया। मैं तुम्हें 800 अश्वमेघी घोड़े तो नहीं दे सकता, परंतु अपनी एकमात्र कन्या तुम्हें सौंप सकता हूँ। ये बड़ी गुणवंती है, इसे पाकर कोई भी राजा तुम्हें 800 अश्वमेघी घोड़े दे देगा। राज ज्योतिषियों ने Madhvi के लक्षणों की जाँच की है, इसके गर्भ से उत्पन्न होने वाला बालक चक्रवर्ती राजा बनेगा। इसे और भी अनेक वर प्राप्त हैं, जैसे कि चिर कौमार्य का वर भी इसे प्राप्त है।
उधर Madhvi, जो जंगल में तितलियों के संग खेल रही थी, पिता के बुलाने पर चहकती हुई अंदर आई और पिता की बात सुनकर ना कुछ समझ पाई, ना कुछ बोल पाई, बस पत्थर सी हो गई। आज अगर माँ ज़िंदा होती तो क्या वो भी मुझे इस तरह दान में दे देती? ययाति के लिए उसका धर्म ही सर्वोप्रिय था और गालव के लिए उसका कर्तव्य। और Madhvi कभी गालव और कभी अपने पिता को देखती रही। जाओ Madhvi, तुम्हारा भाग्य तुम्हारे साथ हो।